क्लास 11 में कोई भी सीरियसली नहीं पढ़ता सिर्फ 5% स्टुडेंट्स सीरियसली पढ़ते हैं माल लिजे हम उन 5% स्टुडेंट्स में नहीं है हम 95% स्टुडेंट्स में हैं जो भी सीरियस पढ़ते हैं एक लास का रहता है सबसे पहले इक बात समझेगा प्लास तुरत के अंदर हमें पास 9 units है जिन units में सबसे पहली unit हैं के पास ElectroStatics ElectroStatics है क्या है? ElectroStatics यह unit first है जो 8 marks की है आप कैसे हैं? और ElectroStatics को समझने के लिए सबसे पहले ElectroWatt को दोड़ लेजिएगा जिसका नाम मतलब होता है Charge और Esthetics means होता है Rest It is a branch of physics in which we study a charge particle in rest अगर इक charge particle को आप rest को इशे में पढ़ेंगे तो आप उसे लेखो Esthetics कहेंगे, अगर आप उसे motion में पढ़ेंगे तो उसे आप लेखो Magnetics कहेंगे जो हमारे पास unit third unit fourth है सबसे पहले आप एक पास समझेगा यह अगर स्क्रेटिक्स हमारे सेर्वस में एन बाक्स की है जिसके अंदर चार्च आप रहाँ के पास फॉस्ट चार्च फॉस्ट ए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए आप यह चार्च पार्टिकल्ड्स क्या होते हैं Electron सभी ने सुनाए उसके बारे में Proton सभी ने सुनाए उसके बारे में Electron proton के बारे में जागतार सभी स्ट्वड्यंट्स समझते है कि आप क्लास 12 से पहले नहीं जामते हैं, जैसे कि ड्यू ड्रोन, अल्फा पार्टिकल, पाई पोसितिव मैस हों, अब क्वार्क, पाई पोसितिव मैस हों, और अफ क्वार्क के बारे में तो क्लास 12 में बहुत ही, 5%, उसकी से 5% इस्ट्टेंट से आते हों। अब सिर्फ यह समझेगा हमारे पास सबसे चक्तर में सबसे बहले में पढ़ ना है, चार्ज चक्तर ओर इनक्ष स्ट्टिक直接 की वो ब्राम्द है, जिस ब्रांच के अधराा आप चार्ज पार्टिकल को रेस्ट पुजिशन में पढ़ेंगे इसमें चार्च चाप्तर हैं के पास सबसे महले आपके पास यही कोश्चन आएगा वाट दी निवाए अच्छ पाइगा